हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ फटे हुए दूध से एकदम बढ़िया सा मीठा। आज मेरा दूध फट गया था तो मैंने सोचा कि कुछ इसका मीठा बनाया जाए, तो मैं आज इसको इस तरीके से बना रही हूँ। आप भी इसे एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा बनता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है, उसमें डाल दी है चार चम्मच से सूजी। सूजी को हमने एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे हमारी सूजी देखिए अच्छे से भुन गई है, इसमें से हल्की हल्की खुशबू भी आने लगी है और ये आ, थोड़ा सा कलर भी इसने चेंज कर लिया है। तो मैंने इसको एक बर्तन में निकाल लिया है। अभी मैं इसमें डाल देती हूँ दूध और इसको फूलने के लिए हमने रख देना है पंद्रह मिनट के लिए कम से कम। तो अच्छे से इसको एक बार मिला देंगे और इसको ढक के हम रख देंगे साइड में। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसको मैं रख देती हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास है ये फटा हुआ दूध, जो कि दो लीटर दूध था। आज पूरा ही दूध मेरा फट गया। तो मैंने इसमें से आधा पानी, छेने का जो पानी रहता है, निकाल दिया था, आधा इसमें रहने दिया है। अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई में इसको डाल दिया है, गैस पे चढ़ा दिया है और गैस का फ्लेम भी ऑन कर दिया है। और इसको अब हमने अच्छे से पका लेना है। जितना भी छेने का पानी है इसको हमने अच्छे से सूखने देना है। तो इसको हाई फ्लेम पे ही मैं इसको पकाऊंगी, बीच बीच में इसको चलाते हुए हमने अच्छे से पकाना है। तो यहाँ देखिए पकाते पकाते काफ़ी कम हो गया है। तो मैंने अब यहाँ मीठे के लिए इसमें गुड़ वाला पाउडर डाला है, जैगरी पाउडर आधा कप मैंने यहाँ पे डाला है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैगरी पाउडर नहीं है, नहीं डालना चाहते तो चीनी डाल सकते हैं या फिर आप इसकी जगह पर मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो हमने सूजी को भिगो के रखा हुआ था दूध में, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो इसको भी हमने अच्छे से पकने देना है। तो बीच बीच में चलाते हुए इसको बढ़िया से पकने देंगे। तो यहाँ देखिए काफ़ी सूख गया है एकदम। तो थोड़ी देर इसको और भून लेते हैं। यहाँ पे मैंने चार चम्मच से मिल्क पाउडर इसमें डाला है। तो इसको डालने से ना टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप चाहे तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, बिना इसके भी बन सकता है। अगर डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे अच्छे से मैंने इसको भून लिया है। मिल्क पाउडर डालने के बाद भी दो तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। तो अब इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑफ कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा प्लेट लिया है, इसमें इस तरीके से मैं इसको फैला दूँगी और इसको बराबर करके इसको थोड़ी देर के लिए सेट होने देंगे। वैसे आप इसको जैसे हलवा सर्व करते हैं वैसे भी सर्व कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। इस तरीके से प्लेट में आप इसको फैला दीजिए, हल्का सा ऊपर से इस तरीके से पिस्ता से या फिर बादाम से इसको गार्निश कर दीजिए। देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से मैंने हल्का सा पिस्ता काट के इसमें लगा दिया है, सेट कर दिया है। अब इसको मैं थोड़ी देर के लिए रख देती हूँ, बहुत जल्दी ये सेट हो जाता है। तो चाहे तो इस तरीके से छोटी छोटी कटोरी में हलवा जैसे भी आप सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको दो घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे ही रखा था और ये अच्छे से सेट हो गया है। तो अभी इसको इस तरीके से कट कर सकते हैं। तो जैसे भी आपको पीस छोटे बड़े करने हैं आप काट सकते हैं। देखिए मैं इस तरीके से इसको काट रही हूँ और ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और मैंने इसमें ना प्लेट में कोई घी या तेल कुछ भी नहीं लगाया था, ये बिल्कुल ही आराम से इसमें से निकल जाता है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये बना है, देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी ये बहुत टेस्टी है। तो आप इसे ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ के साथ रेसिपी को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।